आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Friends, आज हमाना question है कि हम से पूछा गया है कि यह correct order of dipole moment किसमे होगा तो dipole moment जो है मुसे represent करते है यह basically हो जाता है Q into D It is a product of हमारा charge into distance between them या फिर perpendicular distance तो जैसे मालेजी हमारे पास क्या है यहाँ पे हमारे पास fluorine है chlorine है bromine है और iodine है और सबके साथ यहाँ पे हमारा CH3 लबाव रहा है तो CH3, Cl, CH3, F CH3, BR और CH3, I अब देखेगा यहाँ पे अगर हम BR और iodine में बात करें तो यहाँ पे हमारा जो type of moment है वो bromine का जाता होता है क्योंकि देखे हमारा यह जो bond length है यह length भले हमारा iodine का यह जो bond length है इसमें आपका CH3, I वो जादा होता है हमारा CH3, BR ठीक है with respect to bond length ठीक है अगर माली जो charge wise देखा जाए तो हमारा यहाँ पे हमारा जो charge आएगा यहाँ पे Q2 generate हो रहा है इसके कारण ठीक है और इसके कारण Q2 generate हो रहा है तो हम लोग यह बोल सकते हैं कि CH3, CL सबसे जादा फिर हमारा CH3, F फिर हमारा CH3, BR और फिर हमारा CH3, I ठीक है यह वाला आपको यहाँ पे कैसे हुआ वो देख लीजेगा कि देखेगा हम लोगों का down the group जो है हमारा हमारा चार्ज जो है ड्राश्टिकली decrease करता है ठीक है as we go down the group हमारा चार्ज जो है ड्राश्टिकली decrease करता है तो यहाँ पे overall जो प्रड़क्त देखा जाता है Q into D का उसमें देखा जाता है कि यह फ्लोरीन जो है तो नवसी नहीं यहाँ पे CL सबसे जादा है मत्तब यह फ्लोरीन फिर ब्रोमीन फिर आज तो हमारा हो जाएगा अपसर नमबर B Thank you